आज हम लोग Reproductive health के सबसे लास्ट टॉपिक infertility के बारे में डिस्कस करेंगे। हम जानते हैं कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जिनके लाइफ में कभी बेबी पॉसिबल नहीं हो पाते हैं। ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से इमोशनल, सोशल और तमाम तरीके की डिस्टर्बेंसेस का लोग शिकार होते हैं। तो infertility के बारे में जब हम आगे बढ़ेंगे, दुनिया में जब इसके कारणों के बारे में डिस्कस करते हैं तो पता चलता है कि इसके infertility के दो रीजन होते हैं, एक प्राइमरी रीजन और दूसरा सेकेंडरी रीजन। प्राइमरी रीजन से होने वाली infertility यानी ये कभी भी कोई लेडी या कोई फीमेल अगर प्रेग्नेंट नहीं हो पाई हैं तो उन्हें प्राइमरी infertility का शिकार माना जाता है। अगर कोई किसी भी वजह से फट, फ, कभी लाइफ में एक बार प्रेग्नेंट हुई, आउटकम क्या रहा उससे मतलब नहीं है, लेकिन उसके बाद दोबारा वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाई तो उसे हम सेकेंडरी infertility कहते हैं। आपको थर्ड ईयर एमबीबीएस में जब आप जाएंगे तो गायनी की बुक्स में आपको इससे रिलेटेड एक टॉपिक पढ़ने को मिलेगा। और इतना ही नहीं, आप साइकेट्री के पोस्टिंग के दौरान आप देखेंगे कि infertility के शिकार जो फैमिली होती हैं, जो पेयर या जो कपल्स होते हैं, उनको कई तरीके की साइकेट्रिक इलनेस का वो शिकार होते हैं। तो ये देखने में आता है कि इस तरीके के लोगों के बारे में समझने की कोशिश किया जाए, उनसे बात किया जाए। आप देखेंगे कि दुनिया में infertility का बहुत बड़ा कारण साइकोलॉजिकल इलनेस भी होता है। मैंने खुद अपनी लाइफ में फेस किया कि एक बार एक व्यक्ति मेरे पास आए और उनको यह लगता था कि वो पोटेंट नहीं है फादर बनने के, जबकि उनका इंटरनल जितनी भी जेनेटेलिया है सब कुछ हेल्दी था। हमारे प्रोफेसर ने उनसे कहा भी कि आप सिर्फ साइकोलॉजिकली परेशान हैं, साइकोलॉजिकली इल हैं। तो कहने का मतलब यह है कि ये हमारे सोसाइटी से जुड़ा हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके बारे में बात करना जरूरी है। तो infertility इसके कारण क्या हो सकते हैं? जैसा कि हम जानते हैं कि दुनिया के बहुत सारे कपल्स कभी भी फादर बनने की कैपेबिलिटी नहीं रखते हैं या मदर बनने की कैपेबिलिटी नहीं रखती हैं, तो ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से सोसाइटी में बहुत सारे लोग निराश अपनी लाइफ जीते हैं। इसका कारण क्या हो सकता है infertility का? मैंने आपको बताया ना, प्राइमरी infertility और सेकेंडरी infertility, ये एनसीईआरटी ने बताया नहीं है, लेकिन मैं आपके सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूं कि इसको आप आगे अपने एमबीबीएस की स्टडीज के दौरान आप पढ़ने को पाएंगे। इसके कारणों के बारे में बात करें तो कुछ कॉन्जेनाइटल डिजीजेस की वजह से या कुछ कॉन्जेनाइटल मालफॉर्मेशन की वजह से। एक्चुअली जब हम infertility की बात करते हैं तो इसका अल्टीमेट आउटकम क्या हमारे दिमाग में आना चाहिए? अल्टीमेट आउटकम इसमें यह होता है कि कोई मदर या फादर नहीं बन सकते हैं। तो उसके कारण कहां कहां हो सकता है? एक मेडिकल स्टूडेंट होने के नाते अगर आप सोचें तो आपके सामने सिर्फ इतनी इमेज आनी चाहिए। इस इमेज के दायरे में ही अगर आप सोचेंगे तो आप infertility के लगभग सारे कारण आप देख सकते हैं। इसको वन बाय वन करके देखते हैं। एक कारण यह हो सकता है कि ओवुलेशन ना हो रहा हो। दूसरा कारण यह हो सकता है कि स्पर्म ना बन रहे हो। तीसरा कारण यह हो सकता है कि ये दोनों ही बन रहे हैं लेकिन इनके बीच में फर्टिलाइजेशन की गुंजाइश ना हो पा रही हो। चौथा कारण हो सकता है ये आपस में फर्टिलिटी के लिए ये जरूरी है कि आपस में फ्यूज करें। मेल भी मेल भी कैपेबल है स्पर्म बनाने के, फीमेल भी कैपेबल है ओवा बनाने के, लेकिन उनमें फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है। हो सकता है ये प्रॉब्लम फैलोपियन ट्यूब में हो, क्योंकि स्पर्म यहां से चढ़ करके फैलोपियन ट्यूब के रास्ते आगे बढ़ता है। हो सकता है कि यहां पर ये ट्यूब ही बंद हो, यहां पर इसकी इतनी नैरो हो कि स्पर्म आगे ना बढ़ पाए। इसका पैटेंट होना भी एक बहुत बड़ा कारण होता है। एक कारण आगे भी आप देख सकते हैं कि यूट्राइन एंडोमेट्रियम सपोर्ट ना कर रही हो, इस वजह से भी फर्टिलाइजेशन भी हो जाने के बाद भी इंप्लांटेशन में प्रॉब्लम हो रही हो। तो इतने ही कारण होते हैं और इसको अगर हम ठीक कर ले गए तो हम infertility को क्योर कर सकते हैं। इसके अलावा भी मैंने आपको एक कारण ये बताया कि साइकोलॉजिकली किसी को लगे कि वो पूरी तरीके से कैपेबल नहीं है फादर या मदर बनने के लिए, तो ये भी एक कारण होता है। ये ऐसा तमाम रिसर्चेस के बाद पता चलता है कि दुनिया के 80% infertility के कारणों का क्योर है। अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाए तो जितने भी कारण हम जानते हैं उसमें से मोर देन 80% केसेस में कोई फैमिली कंप्लीट हो सकती है, उसमें फादर या मदर बनना पॉसिबल हो सकता है। यहां पर कारण हम क्या देख सकते हैं? कुछ कॉन्जेनाइटल डिजीजेस, कुछ ड्रग्स के लेने के बाद स्पर्म या एग का प्रोडक्शन प्रभावित होता है, तो इसलिए कुछ ड्रग्स भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। कुछ इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। इसमें साइकोलॉजिकल फैक्टर्स बहुत बड़ा कारण होता है। मैंने अपने लाइफ में इसको देखा वार्ड की पोस्टिंग के दौरान कि इस तरीके से मामले आपके आप भी एज ए मेडिकल स्टूडेंट आपको देखने को मिलेगा। साइकोलॉजिकल फैक्टर भी होता है infertility का। वर्तमान समय में कुछ स्पेशलाइज्ड फर्टिलिटी क्लिनिक्स हैं जो फर्टिलिटी को, infertility को ट्रीट करने के लिए तमाम तरीके से काम कर रही हैं। इसके बारे में मैं आपको बताऊं ये काम कैसे करते हैं। मैंने अभी आपको आपके दिमाग में एक इमेज बनाने की कोशिश किया कि रीजन कहां पर है। अगर साइकोलॉजिकली इल है तो उसको कॉन्फिडेंस दीजिए कि वो प्रॉपर अपनी लाइफ को जिए, उनको कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा ये प्रॉब्लम है कि अगर स्पर्म का प्रोडक्शन, अब मेल से रिलेटेड अगर हम प्रॉब्लम की बात करें तो कई बार क्या होता है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन होना एक बहुत बड़ा कारण होता है, तो उसको ड्रग से हम ठीक कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, स्पर्म जो इजैकुलेट करते हैं उनकी संख्या ठीक नहीं होती, उनकी संख्या जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं होती है, नंबर्स हम बढ़ा सकते हैं। या फिर कई बार यह होता है स्पर्म इतने मोटाइल नहीं होते हैं कि वो जा करके एग को पेनिट्रेट कर सकें, इतनी मोर्टेलिटी नहीं होती है, तो उन सारी फैक्टर्स को हम ठीक कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, फीमेल के मेंस्ट्रुअल साइकिल में प्रॉब्लम होती है, तो उसको हार्मोनल थेरेपी दे करके हम उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर अब हम बात करेंगे असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक्स, एआरटी के बारे में बात करेंगे। कुछ ऐसी टेक्निक्स जिसके माध्यम से हम infertility के कारणों को ठीक करने की कोशिश करते हैं। इसमें एक कारण है in vitro fertilization, IVF, in vitro fertilization. आप दो शब्द अपने लाइफ में ये समझ लें, एक होता है इन विवो और दूसरा होता है इन विट्रो। विवो मींस जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसकी बात की जा रही है, तो इन विवो में नेचुरल एनवायरनमेंट के भीतर सारी घटनाएं घटती हैं। ये कहीं पर भी टर्म लिया जा सकता है इन विवो। इन विट्रो क्या होता है, ये आर्टिफिशियल कंडीशंस में कोई काम कराया जाए तो उसे हम इन विट्रो कहते हैं। तो जैसा कि मैंने यहां पर कहा इन विट्रो फर्टिलाइजेशन आईवीएफ, तो जाहिर सी बात है ये नेचुरल एनवायरनमेंट में फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। यहां पर फर्टिलाइजेशन नेचुरल एनवायरनमेंट में नहीं होगा, यहां फर्टिलाइजेशन आउटसाइड द बॉडी होगा, यानी यही वो मामला है जिसमें टेस्ट ट्यूब बेबी की बात की जाती है। तो यहां पर हम क्या देखते हैं, फर्टिलाइजेशन आउटसाइड द बॉडी, जिसे हम टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं। इसमें हम और आगे एडवांसमेंट करने की जब हमने बात देखा, दुनिया में नए नए तरीके जब अपनाए गए, तो तमाम तरीके से एआरटी की टेक्निक्स डेवलप हुई, जिसमें हम देखते हैं जिफ्ट एक इंपॉर्टेंट टेक्निक है, जिसमें हम देखते हैं कि आर्टिफिशियली बाहर हमने इन विट्रो फर्टिलाइज करा करके जाइगोट बनने के बाद उसको फैलोपियन ट्यूब में हमने ट्रांसफर किया और उसी आधार पर इसका नाम रख दिया जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर, जिसका फुल फॉर्म है जिफ्ट। तो इसमें हम क्या करते हैं, एक डोनर, डोनर मेल के स्पर्म और डोनर फीमेल के ओवम को फर्टिलाइज करते हैं और आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन के बाद बनने वाले जाइगोट को एट सेल्ड स्टेज तक पहुंचने के बाद, यानी जब वो एट ब्लास्टोमियर के स्टेज में पहुंच जाता है तब जाकर के हम उसे फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर देते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं, इस चीज को मैंने यहां पर इमेज में दिखाने की कोशिश किया है। यहां पर आप देखेंगे स्पर्म को और ओवम को आर्टिफिशियली हमने जोड़ा और इनको आर्टिफिशियली फर्टिलाइज करने का मौका दिया। जब ये जाइगोट एट सेल्ड स्टेज में जब पहुंच जाते हैं, एट सेल्ड स्टेज में जब ये पहुंच जाते हैं तो उसके बाद इसे हम फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर देते हैं। तो यहां पर यह क्या होता है, जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर की यह टेक्निक होती है। अब आप सोच सकते हैं कि यह टेक्निक कराने की जरूरत क्यों पड़ी। अब यह कारण कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि स्पर्म फीमेल के ओवम तक नहीं पहुंच पा रहा हो, तो इसमें बड़ा फैक्टर यह हो सकता है कि स्पर्म इतना मोटाइल ना हो, क्योंकि आप देख रहे हैं कि हमने यहां कोशिश किया है, यहां फैलोपियन ट्यूब में दिक्कत नहीं है, यहां पर यूट्रस में भी दिक्कत नहीं है, फैलोपियन ट्यूब भी ओपन है और यहां पर कोई भी नैरोइंग नहीं है, ये यहां पर क्लोज नहीं है। आप यहां पर प्लीज फोकस करेंगे तो आप देख पाएंगे कि फैलोपियन ट्यूब में भी कोई दिक्कत नहीं है, यूट्रस भी प्रॉपर इंप्लांट करने के लिए तैयार है। हो सकता है कि जो स्पर्म है उनकी संख्या कम हो और हो सकता है कि स्पर्म यहां तक पहुंचने के लिए कैपेबल ना हो। तो हमने क्या किया, आर्टिफिशियली एग निकाल करके स्पर्म के साथ फ्यूज कराया और उसे फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर दिया। अब ये जाइगोट नेचुरल पाथ को ट्रेस करते हुए इंप्लांट होगा। तो ये तरीका अपनाने की कोशिश की जाती है। सब कुछ वैसा ही होगा जैसा नेचुरल फर्टिलाइजेशन में कराने की कोशिश होती है, लेकिन ये फर्टिलाइजेशन इन विट्रो है, ये बात हमें समझ में आना चाहिए। इसके बाद अगली बात हम करते हैं इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। अभी हमने क्या किया था, हमने अभी एम्ब्रियो जो एट सेल्ड स्टेज में पहुंचा हुआ एम्ब्रियो था जिफ्ट में, अब बात समझें, जिफ्ट में हमने एट सेल्ड एम्ब्रियो को फैलोपियन ट्यूब में हमने ट्रांसफर किया। एक तरीका यह भी हो सकता है कि हम उसे सीधे यूट्रस में ही इंप्लांट कराने की डायरेक्ट कोशिश करें, रास्ता और छोटा कर दें। तो अगला एक तरीका यह भी बनाया गया इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर का, आईयूटी, इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। इसमें embryo more than eight cell stage का हो जाने के बाद, यानी ऐसा ब्लास्टोमियर जो कि एट सेल स्टेज में है वो यूट्रस में सीधे ट्रांसफर किया जाता है और यहां पर उसके इंप्लांटेशन के लिए सारी कंडीशंस फेवरेबल होती हैं और यहां पर वो इंप्लांट करता है। यह तरीका जो जिफ्ट और आईयूटी का पढ़ा, इसमें इन विट्रो है कंडीशंस, बाहर फर्टिलाइजेशन हो रहा है। अब आप सोचेंगे क्या कोई ऐसा तरीका हम बना सकते हैं जिसमें इन वीवो फर्टिलाइजेशन हो जाए, इन वीवो फर्टिलाइजेशन हो जाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसमें हम गैमीट को इंट्राफैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करते हैं। मतलब ये कि हम अब जाइगोट बनाने का इंतजार नहीं कर रहे हैं, गैमीट को हम सीधे हम ट्रांसफर कर रहे हैं। तो इसके दो तीन कारण हो सकते हैं। कारण यह भी हो सकता है कि फीमेल यहां पर इन वीवो फर्टिलाइजेशन की गुंजाइश होगी। क्यों? क्योंकि यहां पर हम जाइगोट या अर्ली एम्ब्रियो को हम ट्रांसफर नहीं कर रहे हैं, यहां हम सीधे गैमीट को ट्रांसफर कर रहे हैं और ये गैमीट अब अंदर नेचुरल कंडीशन में फर्टिलाइज होने की कोशिश करेंगे। तो ये इन वीवो फर्टिलाइजेशन की टेक्निक है, गिफ्ट। ये सवाल पूछा जा सकता है, इन वीवो नेचुरल कंडीशन में फर्टिलाइजेशन की कोशिश की जाती है। ये मामले उन फीमेल में अप्लाई होते हैं जहां पर वो ओवम को प्रोड्यूस करने की कैपेबिलिटी नहीं रखती हैं, तो उनके फैलोपियन ट्यूब में ओवम को ट्रांसफर किया जाता है और बाकी सारी कंडीशंस प्रॉपर हो सकती हैं। तो इसीलिए ऐसे फीमेल जिनका मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान ओवुलेशन ना हो रहा हो, उनमें ओवम ट्रांसफर कर दिया गया, फिर स्पर्म पहुंच करके वहां फर्टिलाइज करेगा। ये एक तरीका हो सकता है। गैमीट को इंट्राफैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करना, तो एक कारण यह भी इसका आप अपना सकते हैं कि फीमेल ओवुलेट तो कर ले रही है लेकिन मेल का स्पर्म वहां ना पहुंच पा रहा हो, तो मेल के स्पर्म को भी अगर हम वहां तक पहुंचा दें। कारण बस यही है कि या तो यहां से ओवरी से ओवरी से एग ना निकल पा रहा हो, तो उसके बाद क्या होगा, यहां से हम, या फिर दूसरा कारण हो सकता है गैमीट में कि स्पर्म यहां ना पहुंच पा रहा हो, बाकी सारी चीजें हो सकती हैं। तो gamete intra fallopian tube trans intrafallopian transfer में हम ओवरी से एग नहीं बनता है, ऐसा होने की दशा में हम बाहर से ओवरी को, सॉरी एग को या ओवम को हम यहां पर ट्रांसफर करते हैं, गैमीट को ट्रांसफर करते हैं, स्पर्म पहुंच करके फिर फर्टिलाइज करता है। एक तरीका यह भी हो सकता है कि यहां पर स्पर्म को किसी तरीके से पहुंचाने की कोशिश किया जाए, तो ये स्पर्म यहां पहुंच करके फर्टिलाइज करे, तो ये नेचुरल एनवायरनमेंट में फर्टिलाइजेशन करने की जो कोशिश होती है उसे हम कहते हैं गैमिट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। एक तरीका और भी है आईसीएसआई। ये क्या होता है? ये तरीका है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें इतने बड़ा आलसी होता है स्पर्म, आप समझ सकते हैं कि दुनिया में जो सबसे ज्यादा मोर्टेलिटी और सबसे ज्यादा एक्टिविटी होती है वो मेल के स्पर्म की होती है। कितने मुश्किल रास्ते से गुजरते हुए वो एम्पुलरी इस्थमस, मींस इस्थमस और एम्पुला के जंक्शन में पहुंच करके वहां पर एग को फर्टिलाइज करता है। आप जानते हैं कि वहां पर एम्पुला और इस्थमस के जंक्शन तक पहुंचने की जर्नी स्पर्म की बड़ी मुश्किल जर्नी होती है, वहां तक पहुंचता है। कुछ मामलों में यह देखा गया है कि कुछ मेल का स्पर्म इतना आलसी होता है कि वो प्रॉपर एग तक पहुंचना तो दूर, एग को पेनिट्रेट भी नहीं कर पाता। तो ऐसे मामलों में क्या करना पड़ता है, एग या ओवम के भीतर पेनिट्रेट करने के लिए इंजेक्टेबल पिपेट्स का इस्तेमाल किया जाता है और उस इंजेक्टेबल पिपेट पर हम इमोबिलाइज्ड जो मोटाइल नहीं है स्पर्म उसको हम रख करके या लोड करके इंजेक्टेबल पिपेट के द्वारा हम इंजेक्ट करते हैं ओवम में, और उसके बाद यहां फर्टिलाइजेशन की गुंजाइश हो जाती है। तो यह मामला है आईसीएसआई टेक्निक का, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन टेक्निक। ये एक तरीका होता है। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, इसमें आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इतना फेमस टेक्निक जानवरों में है, हालांकि इसे इंसानों पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आप स्पर्म के, स्पर्म को सीधे आप आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का मतलब समझ रहे हैं, सेक्स में पेनिस का पार्टिसिपेशन ना करा करके इंजेक्शन के द्वारा या किसी और तरीके से हम यूट्रस या वेजाइना में स्पर्म को हम इंजेक्ट करने की कोशिश करते हैं, सीमेन को इंजेक्ट करने की कोशिश करते हैं, तो वो तरीका होता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का। अब बात आती है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की, तो आप देखेंगे डीप फ्रीज स्पर्म्स या ये जो तरीके हमने आपको बताया कि एम्ब्रियो को स्टोर करके सीधे, अ, यूट्रस में या फैलोपियन में जो ट्रांसफर करने की टेक्निक है, इंसानों पर तो अप्लाई होता ही है। ये हिंदुस्तान में जो, अ, पो-, ये, अ, गाय और भैंसों की मीन्स काउ और बफेलो की जो नस्ल है उसको बदलने में बहुत बड़ा इसका योगदान रहा है। इस तरीके से तमाम तरीके के जानवरों की नस्ल बदली गई, उनकी ब्रीड अच्छे बनाए गए, तो वो इसी आर्टिफिशियल, अम, ये जो हमने आर्टिफिशियल रिप्रोडक्टिव जो टेक्निक्स अभी इंसानों में पढ़े हैं उन्हीं की टेक्निक्स का इस्तेमाल हमने जानवरों पर भी किया है। खैर उसको हम दूसरे टॉपिक्स में पढ़ते हैं, लेकिन यहां पर अभी हमें मेल से और फीमेल के बीच का जो ह्यूमन जो रिप्रोडक्शन के जो तरीके हैं उन्हीं के दायरे में बात करना था। तो हमने देखा कि अगर हम इमेजिन करें कि प्रॉब्लम कहां हो सकता है, तो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम अगर हम हटा दें तो हमें सिर्फ वही रास्ते सोचने होंगे जहां पर फर्टिलाइजेशन के होने में दिक्कत है, तो हम उसी के हिसाब से नए-नए तरीके अपनाते हैं। और मैंने आपको बताया भी कि मोर देन 80% infertility के रीजन को सही किया जा सकता है, और वर्तमान समय में इतनी एडवांसमेंट हो चुकी है कि अब इसमें और नए-नए तरीकों की वजह से इसकी सक्सेस का रेट और बढ़ता जा रहा है। इसी के साथ हमारा Reproductive health का टॉपिक खत्म होता है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आया होगा। एक लेक्चर में हम इस पर बेस्ड कुछ, अ, आपको प्रॉब्लम सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे, हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि इस पर बेस्ड सवाल कैसे फ्रेम हो सकता है, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे और उससे आपके दिमाग में एक आइडिया बनेगा कि सवाल को पूछने का तरीका क्या होता है। कई बार आप इधर उधर के आउट ऑफ द सिलेबस जो आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं उससे बचने की कोशिश किया करिए, वो ज्यादा दिक्कत पैदा करती हैं। तो इसी के साथ ही हमारा टॉपिक खत्म होता है और आप अच्छे से पढ़ाई करिए।